हेलो दोस्तों, जैसे कि आज आपको पता है कि सकटचौथ है और मेरा शादी के बाद पहला व्रत है सकटचौथ का। एक्चुअली जो पंजाब में ऐसा मतलब माना जाता है कि आ, बेबी हो या ना हो आपको फास्ट रखना होता है, ठीक है ना। हरियाणा में जैसे मैं बिलोंग करती हूँ हरियाणा से, बट मेरी मैरिज पंजाब में हुई है, तो हरियाणा में ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। हरियाणा में ऐसा बोला जाता है जब बेबी हो जाता है तो उसके बाद सकटचौथ का फास्ट रखते हैं आप, ठीक है ना। तो इट डिपेंड्स अपॉन द, आप कह सकते हो फैमिली कस्टम्स, फैमिली रिलीजन, ठीक है। तो हर जगह ये चीज़ वरी करती है। तो मैंने कैसे सकटचौथ का व्रत रखा है, नॉर्मली इसमें आपको कुछ खाना नहीं होता है, ठीक है ना। सुबह उठ के आप भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं, ठीक है। अभी जो मैं करने जा रही हूँ, अभी प्रसाद के लिए मैं तिलकुट बनाने जा रही हूँ, तो वो देखते हैं कि मैं कैसे बनाती हूँ, ठीक है, और इस व्रत को कैसे मैं पूरा करती हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये मैंने खाली कढ़ाई ली है, इसको गैस के ऊपर रखा है, गैस ऑन की है और इस कढ़ाई को थोड़ा सा मैं गर्म करूँगी, ठीक है ना। गरम, हल्का सा ये गर्म हो जाए तब इसके बाद मुझे क्या करनी है, इसके अंदर तिल डालनी है, ठीक है। अभी आप देखिएगा, तो जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाती है थोड़ी सी, तो मैंने इसमें क्या करें हैं, तिल डाल दिए सारे। मैं ऐसे तिल डाल दूँगी और तिल को मैंने क्या करना है, रोस्ट करना है, मतलब इनको हल्का सा भूनना है। हल्का तो नहीं मैं कहूँगी कि जब तक ये ब्राउन ना हो जाए तब तक आपको इसको भूनना है, ठीक है। इस तरीके से देखिए, धीमी आंच रखनी है आपने, ज़्यादा तेज़ आंच मत रखिएगा, क्योंकि ज़्यादा तेज़ आंच आप रखोगे तो ये तिल जल जाएंगे, ठीक है ना। तो आप स्टार्टिंग में मीडियम लो फ्लेम ही रखिएगा और उनको धीरे-धीरे भूनते रहिएगा, ठीक है ना। जब तक हमारे तिल भुन रहे हैं तब तक थोड़ी बहुत गल्ला बत्ता कर लेते हैं इस व्रत के बारे में। तो दोस्तों, ये जो व्रत है आप वैसे सब जानते ही होंगे, व्रत बच्चों की सुख शांति समृद्धि के लिए रखा जाता है। और ऐसा भी मतलब माना जाता है कि कई जगह ये व्रत तारा देख के खोलते हैं और कई जगह पर ये व्रत चांद देख कर खोलते हैं, ठीक है ना। तो ये सब वेरी करता है अकॉर्डिंग टू your state और अकॉर्डिंग टू your, जैसे कि मैंने बोला है कि फैमिली कस्टम और रिलीजन्स के अकॉर्डिंग वेरी करता है। तो जैसे हमारे यहाँ हरियाणा में तो जो ये व्रत है ये बेसिकली तारा देख के खोला जाता है, लेकिन पंजाब में ये जो व्रत है नॉर्मली हमारी फैमिली में चांद को देख के खोला जाता है। हो सकता है वहाँ पे भी आ, कुछ फैमिलीज़ के रिलीजन कस्टम अलग हो, वहाँ पर भी तारा देख के खोलते हो, बट हमारी फैमिली में जो मुझे इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं वो चांद देख कर दी गई हैं। तो इस व्रत को कोई भी रख सकता है और ख़ासकर उन महिलाओं को ये व्रत रखना चाहिए जिनकी गोद नहीं भरी होती है। तो ऐसा माना जाता है कि भगवान गणेश जी की कृपा से और सकटा माता की कृपा से जो है, जो भी महिलाएं इस व्रत को रखती हैं तो उनकी गोद बड़ी जल्दी भर जाती है। अगर आप दृढ़ संकल्प और सच्चे मन से इस व्रत को कर रहे हैं तो डेफिनेटली आस्था के साथ अगर आप कर रहे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि वो ज़रूर सक्सेसफुल होती है, आप जो भी मनोकामना मांग रहे हैं भगवान से।
तो दोस्तों ये तो था सकटा चौथ का महत्व। और अब देखिए हमारे तिल जो हैं वो धीरे धीरे ब्राउन होने शुरू हो गए हैं, ठीक है ना। तो आप मतलब इस तरीके से इसको चेक कर लेना एक बार कि कोई भी तिल जो है वाइट ना रहे, ठीक है ना। बहुत अच्छे से आप मतलब इसको ब्राउन कर लेना। अब जैसे ये ब्राउन हो गए हैं, ठीक है ना, आप मतलब बिल्कुल लो कर दो अब जो फ्लेम है ना, आँच जो है आपकी गैस की बिल्कुल लो कर दो, ताकि ये एक बराबर मात्रा में आपके क्या हो जाए, तिल भून जाएँ। तो अब ये तिल मेरे भून चुके हैं और इस मीन टाइम के बाद यहाँ पर तैयार की गई है कद्दू की सब्ज़ी, जो कि फास्ट खोलने के बाद खाई जाएगी। ये मेरी मम्मी ने तैयार की है, ठीक है। तिल मैंने बनाए हैं और ये छोले उबाल के रखे थे मम्मी ने कि क्योंकि मैं स्कूल से अभी आई थी, ठीक है ना, पढ़ा वढ़ा के। तो दोस्तों अब इन छोलों के लिए तैयार किया जाता है तड़का। तो मैंने ये यहाँ पर तड़का तैयार कर दिया है। इसमें नॉर्मली मैंने थोड़ा सा घी लिया था, उसमें हींग जीरे का तड़का लगाया था। आपको पता ही है जैसे कि फास्ट में प्याज और लहसुन नहीं यूज़ करते हैं, अवॉइड ही करते हैं, ठीक है, कोई भी फास्ट हो। तो मैंने सिर्फ क्या लिया है इसमें टमाटर और अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया, ग्राइंड कर लिया मिक्सी में, और उसमें थोड़ा सा धनिया, लाल मिर्च और नमक डाल के इसको अच्छे से मतलब तब तक आपको घुमाना है जब तक ये टमाटर वगैरह का पेस्ट तेल ना छोड़ दे। तो ये हम फिर अपना छोलों में डाल देंगे और हमारे एक दो विसल लगाने के बाद छोले रेडी हो जाएँगे, ठीक है। तो अब ये जो तिल हमने क्या करे थे, फ्राई किए थे, अब उनको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद मैंने एक मिक्सी जार में इनको डाल लिया है। जैसे ही मिक्सी जार में डाल लेंगे, जार में डालने के बाद मिक्सी स्टार्ट करनी है, ऑन करना है स्विच, और आपके जो तिल हैं वो क्या हो जाएँगे, पिस जाएँगे, ठीक है। तिल यहाँ पर मैंने पीस लिए हैं इस तरीके से मिक्सी में, ठीक है। इसके बाद कुछ नहीं करना है, नॉर्मली इनको निकालना है और उसमें थोड़ा सा शक्कर मिला देना है। तो वो भी प्रोसेस मैं आगे दिखाती हूँ आपको। देखिए ये मैंने सारा का सारा इस तरीके से निकाल लिया पीसे हुए तिल, ठीक है। यार ये बहुत टेस्टी लगते हैं वैसे तो, ठीक है ना। इनके आप लड्डू भी बना सकते हैं अगर आप मावा है आपके पास तो मावा डाल के और थोड़ा सा मीठा डाल के, ठीक है।
बस इसी में खोया डाल के वो कर दो। हाँ ये पीस का बस खोया डाल कर पूरा डाल। लड्डू ऐसे वो बाइंडिंग हो जाती है ना।
तो हम तो यहाँ पर तिलकुट बना रहे हैं।
हाँ अरे जो वो बना रहे हैं है?
तो ये मैंने निकाल लिया है सारा का सारा तिल पीसे हुए, और अब हम इसके अंदर डालेंगे शक्कर।
खोया ना हो फिर नहीं बनते इसके लड्डू।
तो लास्ट प्रोसेस इसमें शक्कर ऐड करनी है, अकॉर्डिंग टू टेस्ट, कम या ज़्यादा आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा तिलकुट रेडी हो गया है। अब हमने यहाँ पर कच्चे तिल का भी तिलकुट तैयार किया है, क्योंकि ये कहानी जब हम कहते हैं तब आपको इसको हाथ में रखना होता है और साथ में अर्घ देने के लिए बड़ा ज़रूरी होता है। तो ये हमारा कच्चे तिल का है और ये पके हुए तिल का है। कच्चे तिल का और पके हुए तिल में सिर्फ ये डिफरेंस है, कच्चे तिल को आपको पीस के शक्कर मिला देनी है, ठीक है, और कुछ नहीं है डिफरेंस। और ये हमारे छोले रेडी हो गए हैं यार, देखने में इतने अच्छे लग रहे हैं तो खाने में तो कितने यम्मी लगेंगे, है ना। तो होप सो आपको vlog पसंद आएगा, प्लीज़ लाइक शेयर।